Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम पढ़ने वाले हैं आगे का पार्ट जितना बच गया था हमारा, Magnetic materials पढ़ रहे थे हमने और उनके क्ला-, classification पढ़ लिए थे। जो अपने जो मैग्नेटिक के डोमेन्स जो होते हैं उनके ऊपर बेसिस जो classification होता है उसके बारे में पढ़ लिया था। तो आज उसके बारे में एक छोटा सा ग्राफ डिस्कस करेंगे और उसके बाद में जब अपन जो है आपका हिस्टेरेसिस लूप जो है उसके एरिया पे बेसिस जो भी classification होता है उसके बारे में पढ़ेंगे और एक टर्म है magnetostriction उसके बारे में पढ़ेंगे और कुछ क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने ऑलरेडी पढ़ लिया था ferromagnetic, ferrimagnetic, paramagnetic, diamagnetic materials के बारे में, डोमेन्स किस तरह के होते हैं और मैग्नेटाइजेशन क्या होता है, उनमें परमिएबिलिटी कितनी होती है, ससेप्टेबिलिटी कितनी होती है, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी। तो ग्राफ एक बार देख लेते हैं। बी और एच के बीच में कर्व जो है अपना किस तरह से होता है। ये आपका बी है फ्लक्स डेंसिटी और ये आपका एच है मैग्नेटिक फ्लक्स जो फोर्स होता है वो है आपका एच। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बी और एच के बीच में क्या रिलेशनशिप लिखा था एक अपन ने, B equal to mu H लिखा था, ठीक है। ये था आपका, ये फ्री स्पेस की जो परमिएबिलिटी थी आपकी, तो आपका ये हो जाएगा, ये म्यू एच हो जाएगा यहाँ पे। अभी आपका जो है रिलेशनशिप किस तरह से वेरी करता है, म्यू की वैल्यू जो है कौन से मटेरियल के लिए कितनी होती है, परमिएबिलिटी की, वो सब हमने देख ली थी। अब ग्राफ के थ्रू देखने वाले हैं, तो पहले देखते हैं हम डायमैग्नेटिक मटेरियल्स के लिए। तो डायमैग्नेटिक मटेरियल्स के लिए अपन ने देखा था कि म्यू जो है आपका परमिएबिलिटी है वो बहुत ही लो होती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सबसे पहला ग्र-, यहाँ पे ग्राफ आता है डायमैग्नेटिक मटेरियल्स के लिए दिया हुआ है। म्यू जो है लेस देन म्यू नोड है, फ्री स्पेस परमिएबिलिटी से भी बिलो है इसकी परमिएबिलिटी, परमिएबिलिटी। तो ये आपका हो जाएगा डायमैग्नेटिक मटेरियल के लिए जो नेगेटिव में जा रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट है आपका पैरामैग्नेटिक मटेरियल। पैरामैग्नेटिक मटेरियल में म्यू जो है वो कुछ वैल्यू का होता है लेकिन पॉजिटिव होता है, ग्रेटर देन म्यू नोड है यहाँ पे। इसके बाद है आपका फेरी मै-, फेरी मैग्नेटिक मटेरियल, जो म्यू जो है परमिएबिलिटी जो है आपकी फ्री स्पेस परमिएबिलिटी से थोड़ी ज़्यादा होती है। और इसके अंदर आप देख सकते हैं फेरी मैग्नेटिक मटेरियल्स में आपके जो है मैग्नीट्यूड जो है किसी में कम है किसी में ज़्यादा है, इस तरह से। अगला आपका है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स, जो सबसे ज़्यादा मैग्नेटिज्म जिनमें होता है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं जिसकी परमिएबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है और उसकी ससेप्टेबिलिटी जो है उसकी वैल्यू होती है ten to the power six के बराबर। और परमिएबिलिटी जो होती है वो भी थाउजेंड के आसपास होती है। तो आप इस तरह से ग्राफ के थ्रू देख सकते हैं कि कौन से मटेरियल की परमिएबिलिटी हाई होती है और किसकी लो होती है। तो ये तो हो गया अपना ग्राफ बी और एच के बीच में जो कर्व बनता है वो। अब आगे देखते हैं अपन, एक टर्म है अपना magnetostriction, तो एग्जाम में पूछा जाता है कई बार क्या होता है magnetostriction, इसके पार्ट्स भी होते हैं, कौन से मटेरियल के लिए होती है ये प्रॉपर्टी, ये सब चीज़ें हम देखते हैं यहाँ पे। तो पहला पॉइंट आपका है when a ferromagnetic materials is magnetized its dimension changes slightly and the sample being magnetized either expands और contracts in the direction of magnetization.
सबसे पहले अपना क्या दे रखा है, मटेरियल दे रखा है। कौन सा मटेरियल है? फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। इसका मतलब क्या है, magnetostriction प्रॉपर्टी जो है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स की है। जब आप फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स को मैग्नेटाइज करते हैं तो इसकी डायमेंशंस जो है वो चेंज हो जाती है स्लाइटली। जब आपका फेरोमैग्नेटिक मटेरियल जो होता है उसको मैग्नेटाइज करते हैं तो या तो वो एक्सपेंड हो जाता है या तो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है in the direction of magnetization. जिस डायरेक्शन में मैग्नेटाइज होता है उसी डायरेक्शन में या तो एक्सपेंड हो जाता है या तो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। तो इस तरह से इसकी डायरेक्शन जो है उनमें स्लाइट वेरिएशंस आ जाते हैं और इसी टर्म को हम क्या बोलते हैं, magnetostriction बोलते हैं। तो अगला क्या है आपका, this magnetically induced reversible elastic strain, ठीक है, ये कोल्ड नहीं है, ये कोल्ड है, ठीक है। ये क्या है आपका, this magnetically induced reversible elastic strain is magnetostriction, ठीक है। इलेक्ट्रिक स्ट्रेन जो है आपका लेंथ में चेंज आ जाता है। स्ट्रेन क्या होता है, डेल्टा एल बाई एल होता है, डायमेंशंस में चेंज आ जाता है, तो उसे ही हम इलास्टिक स्ट्रेन बोलते हैं। तो जो चेंजेस हैं जो आपके फेरोमैग्नेटिक मटेरियल जब मैग्नेटाइज होता है तो उसकी डायमेंशंस में जो चेंजेस आ जाते हैं उसे ही हम magnetostriction बोलते हैं। और magnetostriction जो है वो दो तरह का होता है, एक लॉन्गिट्यूडनल होता है और एक ट्रांसवर्स magnetostriction होता है। किस तरह से होता है, लॉन्गिट्यूडनल की बात करते हैं अगर हम यहाँ पे, तो if change in dimensions take place along the applied field direction, अगर जिस फील्ड, जिस डायरेक्शन में आप फील्ड अप्लाई कर रहे हैं, एक्सटर्नल फील्ड अप्लाई कर रहे हैं, उसी डायरेक्शन में अगर आपकी डायमेंशंस में चेंज आते हैं तो लॉन्गिट्यूडनल magnetostriction है। और अगर आपके अप्लाइड फील्ड की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में डायमेंशंस में चेंज आते हैं, जिस डायरेक्शन में आप अप्लाई कर रहे हैं एक्सटर्नल फील्ड और उसकी परपेंडिकुलर डायरेक्शन के अंदर जो है आपके चेंजेस आते हैं डायमेंशंस ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल्स में, तो वो आपका ट्रांसवर्स magnetostriction कहलाता है, ठीक है। तो ये है आपका magnetostriction क्या है, ये एक तरह का स्ट्रेन है। जब आपका मैग्नेटिक मटेरियल जो है मैग्नेटाइज होता है तो डायमेंशंस में चेंजेस आ जाते हैं, it either expands और contracts in the direction of magnetization, और इसे ही बोलते हैं magnetostriction. और दो तरह का होता है, एक है longitudinal in the direction of applied field और ट्रांसवर्स है perpendicular to the applied field direction. तो ये हो गया अपना magnetostriction, छोटा सी टर्म थी। यहाँ पे देख सकते हैं आप, पहला क्या है अपन ने, जैसे ये देखते हैं यहाँ पे अपन ने मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई नहीं कर रखा है अभी, एच जो है आपका एच इक्वल टू जीरो है यहाँ पे, ठीक है। एच इक्वल टू जब जीरो है तो आपका जो मैग्नेटिक डोमेन्स होते हैं वो क्या है, किसी भी एक रैंडम डायरेक्शन में जा रहे हैं, सब ये इस डायरेक्शन में है, ये इस डायरेक्शन में है, इस तरह से ये आपके मैग्नेटिक डाइपोल्स हैं और उसके डोमेन्स हैं, ठीक है। जैसे ही आप एच यहाँ पे अप्लाई कर देंगे, मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर देंगे, तो सारे डोमेन्स जो है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में क्या होता है, स्ट्रॉन्गली मैग्नेटाइज हो जाते हैं, एक ही डायरेक्शन के अंदर होते हैं, हाई एनर्जी होती है, तो ये सारे के सारे एक ही डायरेक्शन में आपके अलाइन हो जाएंगे सारे डोमेन्स। तो इस तरह से जब ये अलाइन हो जाएंगे तो आपकी डायमेंशन जो है मैग्नेटिक मटेरियल की जो लेंथ है वो इतनी बढ़ जाती है आपकी, एक्सपेंड हो रहे हैं यहाँ पे।
या तो कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकते हैं, अगर इस डायरेक्शन के अंदर ये अलाइन हो रहे हैं तो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएँगे, ठीक है। तो इसी तरह से लेंथ में चेंज आ जाता है, तो डेल्टा एल बाई एल जो है इलास्टिक स्ट्रेन, उसे magnetostriction बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका types of magnetic material basing on the area of hysteresis loop. पहले अपन ने पढ़ा था types of magnetic material classification पढ़ा था, किसके बेसिस पे आपका ओरिएंटेशन किस तरह का है, मैग्नीट्यूड कितना है डायपोल्स का, उसके बेसिस पे थे। चार तरह के हमने पढ़े थे, मतलब दो ग्रुप में पढ़े थे, एक में एक था डायामैग्नेटिक मटेरियल, दूसरे ग्रुप में चार थे। और यहाँ हम पढ़ने वाले हैं कि हिस्टेरेसिस लूप का एरिया जो है उसके बेसिस पे कितने Magnetic materials होते हैं आपके। तो दो तरह के Magnetic materials हैं यहाँ पे, एक है आपका सॉफ्ट Magnetic material, एक है हार्ड Magnetic material. डिटेल में पढ़ेंगे दोनों के बारे में और इनका लूप भी देखने वाले हैं किस तरह का है, एग्जाम्पल्स क्या-क्या होते हैं, कौन-कौन से मटेरियल जो है सॉफ्ट होते हैं, कौन से हार्ड, और किस मटेरियल का यूज़ कहाँ पर किया जाता है। तो पहला है हमारा soft magnetic materials. Magnetic materials which are easily magnetized and demagnetized are known as soft magnetic material. नाम से ही पता चल रहा है कि सॉफ्ट है मतलब इजीली मैग्नेटाइज भी हो जाता है, डीमैग्नेटाइज भी हो जाता है, ठीक है। तो वो होते हैं आपके soft magnetic material. They exhibit, ये क्या है, they, they exhibit thin hysteresis loop, मतलब इनका हिस्टेरेसिस लूप का जो एरिया होता है वो स्मॉल होता है, हिस्टेरेसिस लूप जो है वो थिन होता है, थिन होने की वजह से एरिया अपने आप ही स्मॉल हो जाएगा। Soft magnetic materials should have high initial permeability and low coercivity, मतलब परमिएबिलिटी जो है इनकी इनिशियल परमिएबिलिटी हाई होती है, कोर्सिविटी जो है आपकी जो रिमेनेंस है आपका, जो आपका जो बच जाता है रेजिडुअल मैग्नेटिज्म, उसको जीरो करने के लिए जिस फोर्स की रिक्वायरमेंट होती है आपको, कोर्सिव फोर्स जो होता है, कोर्सिविटी जो होती है वो आपकी कम होती है, लो होती है सॉफ्ट Magnetic materials में। नेक्स्ट आपका due to these properties of the material reaches its saturation magnetization with the relatively low applied field and exhibits low hysteresis energy losses. क्या होता है कि इन सब प्रॉपर्टीज की वजह से आपका जो सेचुरेशन पे चला जाता है ना, एक पॉइंट आता है सेचुरेशन का जहाँ पे दोनों डायरेक्शन में आप देखते हैं, जब लूप देखा था हमने मैग्नेट ये हिस्टेरेसिस लूप जब डिस्कस किया था तो देखते हैं दोनों साइड में आपका फर्स्ट एंड थर्ड जो आपका क्वाड्रेंट होता है उसके अंदर सेचुरेशन पॉइंट आता है। तो जो सेचुरेशन पॉइंट आता है तो वो लो अप्लाइड फील्ड पर ही आ जाता है, उसके लिए ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना नहीं होता। जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, लो अप्लाइड फील्ड में ही आपका सेचुरेशन आ जाता है। और क्या होता है आपका एनर्जी लॉसेस जो है वो कम होते हैं, exhibits low hysteresis energy losses. ये हमने तब भी पढ़ा था कि soft magnetic material hysteresis loop का एडवांटेजेस क्या था कि उसका एरिया कम होता है, उसकी वजह से एनर्जी लॉसेस कम होते हैं। और ये कौन से मटेरियल्स होते हैं, सॉफ्ट Magnetic materials होते हैं, जिनको हम ट्रांसफार्मर के कोर के लिए यूज़ में लेते हैं।
नेक्स्ट आपका the smaller the area the lower the power losses and the greater the possibility of using the material at higher frequencies ठीक है? जब एरिया स्मॉल होगा तो पावर लॉसेस अपने आप स्मॉल हो जाएँगे क्योंकि एनर्जी लॉसेस कम होंगे और पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी उसकी हायर फ्रीक्वेंसी पे मटेरियल को यूज़ कर सकते हैं क्योंकि फ्रीक्वेंसी हाई होती है तो लॉसेस भी बढ़ते हैं उसके साथ साथ लेकिन सॉफ्ट Magnetic materials में लॉसेस कम है, इस वजह से इन्हें हायर फ्रीक्वेंसी पे यूज़ किया जा सकता है, ठीक है? इनके एग्जाम्पल्स है आपका निकल आयरन अलॉय है सॉफ्ट फेराइट्स हैं, इलेक्ट्रिकल स्टील, इस तरह के एग्जाम्पल हैं इसके, बाकी और एग्जाम्पल्स आगे देखेंगे। तो ये हो गए आपके सॉफ्ट Magnetic materials जितने भी है डेफिनेशन दे दी है यहाँ पे, उन उनके क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स होते हैं और कि, किस तरह की प्रॉपर्टी है, लॉसेस क्या है, एनर्जी क्या है, एरिया कितना है, एफिशिएंसी, ये सब यहाँ पे हमने देख लिया है। नेक्स्ट देखते हैं हार्ड Magnetic materials, सेकंड है आपका। Hard magnetic materials are those which have high resistance to demagnetization. मतलब डीमैग्नेटाइज जब हम कर रहे होते हैं तो वेरी हाई रेजिस्टेंस ऑफर करते हैं, ये डीमैग्नेटाइज इजीली नहीं होते। सॉफ्ट Magnetic material में क्या था आपका कोर्सिव फोर्स जो है बहुत कम चाहिए होता है क्योंकि रेजिडुअल मैग्नेटिज्म कम है और उसको जीरो करने के लिए भी फोर्स भी कम चाहिए है। यहाँ पर क्या है आपका जब डीमैग्नेटाइज होता है तो it offers very high resistance, ठीक है। नेक्स्ट आपका they are characterized by high remanence, remanence था आपका जो रेजिडुअल मैग्नेटिज्म है, high permeability, high coercive field मतलब जो आपका रिमेनेंस को जीरो करने के लिए जो फोर्स चाहिए वो भी हाई है, एंड लार्ज हिस्टेरेसिस लूप, जो लूप है आपका उसका एरिया है वो भी लार्ज है। The power and external energy of a hard magnetic material is directly related to the size of its hysteresis loop. अगर साइज लार्ज है तो आपके पावर लॉसेस एनर्जी लॉसेस भी जो है लार्ज होंगे, हाई होंगे। नेक्स्ट आपका the magnetic potential energy of a hard material is measured by its maximum energy product. अगर इसकी पोटेंशियल एनर्जी बात करें मैग्नेटिक पोटेंशियल एनर्जी की हार्ड मटेरियल में, तो बी एच मैक्सिमम जो सेचुरेशन पॉइंट होता है आपका, वहाँ पर जो बी और एच होता है आपका, उसके प्रोडक्ट से हम इसको मेजर करते हैं। ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। और इसके एग्जाम्पल्स है steel, tungsten steel, copper nickel ferrite, copper nickel cobalt and aluminium nickel cobalt, ठीक है। ये सब इनकी एग्जाम्पल्स है हार्ड Magnetic materials की, अलॉय हैं ये सारे। नेक्स्ट अपना देखते हैं इनके बीच में एक बार अपन डिफरेंस देख लेते हैं और इसके एरिया देख सकते हैं आप। Soft magnetic materials and hard magnetic materials दोनों के हिस्टेरेसिस लूप यहाँ पर दे रखे हैं। तो सॉफ्ट Magnetic materials में क्या है अपना, लो रिटेंटिविटी है, लो कोर्सिविटी है, स्मॉल हिस्टेरेसिस लॉसेस है, हाई सेचुरेशन मैग्नेटाइजेशन है।
हार्ड Magnetic material से क्या है, सब कुछ हाई है, high retentivity, high coercive force, large hysteresis losses, high saturation magnetization. Saturation magnetization दोनों में हाई है। नेक्स्ट है these are suitable for temporary magnetism के लिए सुटेबल है, ये परमानेंट के लिए सुटेबल है क्योंकि उसको डीमैग्नेटाइज करने में बहुत टाइम लगता है। इसके एग्जांपल्स देख सकते हैं आप, सॉफ्ट आयरन है for making electromagnets, cores of transformers, motors, generators, MU metals for audio coils, magnetic shielding, stelo for pulse transformer और मैग्नेटिक एम्पलीफायर्स, ये सारे इसके एप्लीकेशंस हैं। यह स्टील है, एल्यूमिनियम, निकल, कोबाल्ट है, इस तरह से जितना भी देख सकते हैं। Used in making different type of permanent magnets, electric meters and loud speakers. ठीक है, मीटर्स जो अपन होते हैं, इलेक्ट्रिक मीटर्स जो यूज़ में लेते हैं वो भी हार्ड Magnetic materials के बने रहते हैं। लाउड स्पीकर्स जो यूज़ में लेते हैं, परमानेंट मैग्नेट जो मैंने पढ़ा दिया था आपको हिस्टेरेसिस लूप के टाइम पर ही कि इसके हिसाब से अपन परमानेंट मैग्नेट को बनाते हैं। मटेरियल चूज करने में हमें आसानी होती है हिस्टेरेसिस लूप अगर पता होता है तो। तो हार्ड Magnetic materials जो होते हैं उन्हें यूज लेते हैं अपन परमानेंट मैग्नेट्स बनाने में। अब कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे देख लेते हैं। हार्ड Magnetic materials है, ऑप्शंस दे रखे हैं, high saturation induction, small hysteresis loop, low coercive force, none of the above. अब ये क्वेश्चंस के आंसर आपको ही देने हैं, कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। काफ़ी इजी क्वेश्चंस है क्योंकि सारा सब्जेक्ट जो मटेरियल है हमने पढ़ लिया है पूरा। Magnetic materials जो है दो क्लासेस लास्ट क्लास में पढ़ा था, अगर वीडियो नहीं देखा तो देख सकते हैं अभी भी। और इस क्लास में जो है अपना पूरा Magnetic materials के जो छोटे छोटे टर्म्स हैं सारे यहाँ पे कंसिडर कर लिए मैंने, तो सब खत्म हो गया है यहाँ पे। अभी सुपर कंडक्टिविटी स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट सेशन से, तो क्वेश्चंस आप खुद कर लें यहाँ पे और कमेंट सेक्शन में आंसर बता दें क्या आंसर है। और अगर कोई डाउट है, क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पेज पे पूछ सकते हैं, electric classes पे मैसेज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in antiferromagnetic materials the net magnetization is. Antiferromagnetic materials होते हैं उनमें नेट मैग्नेटाइजेशन कितना होता है, आता होगा आपको। नेक्स्ट है, the antiferromagnetic and ferrimagnetic materials becomes when they are heated above Néel temperature. जब नील टेम्परेचर से ऊपर हीट करते हैं तो क्या बन जाते हैं, फेरोमैग्नेटिक होते हैं या डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, फेरीमैग्नेटिक। तो ये सारे क्वेश्चन के आंसर आप कर सकते हैं और मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर बता सकते हैं। अगर किसी तरह का डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। तो अगर वीडियो यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बने रहें चैनल के साथ। नए वीडियोज़ के लिए बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you so much and have a nice day.